नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास टेंथ हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर सिक्सटी थर्ड यानी कि कार्यपत्रक संख्या तिरसठ को। यह आपकी पाँच जनवरी 2022 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस वर्कशीट में हम रचनात्मक लेखन में बात करेंगे संदेश लेखन की। अब ये संदेश लेखन क्या होता है, कैसे किया जाता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, इसका पैटर्न क्या होता है, कितने अंकों का होता है, कौन से विषय पर संदेश लेखन आ सकता है, ये सब कुछ हम आज की इस वर्कशीट में समझेंगे। और एंड में इसी विषय से रिलेटेड कुछ हमें टास्क दिए गए, उन टास्क को भी हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। सबसे पहले हम समझेंगे कि जो ये जो आपका रचनात्मक लेखन है, इसमें क्या कुछ आपके सिलेबस में दिया गया है। रचनात्मक लेखन टर्म टू में हिंदी के एग्जाम की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, क्योंकि आपके टर्म टू का जो एग्जाम होना है वो थ्योरेटिकल एग्जाम की बात करें तो आपका फोर्टी मार्क्स का होना है। फोर्टी में से ट्वेंटी मार्क्स हैं वो आपके रचनात्मक लेखन के ही रहेंगे, यानी कि फिफ्टी परसेंट जो आपके मार्क्स हैं वो इसी क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स या हिंदी में कह लीजिए रचनात्मक लेखन है, इसके रहेंगे। ओके, तो इसमें चार विषय रहेंगे। पहला आपका विषय रहेगा अनुच्छेद लेखन। आपको 80 से 100 शब्दों में, 80 टू 100 वर्ड्स में आपको एक अनुच्छेद लेखन करना है। कितने विषय में? आपको तीन विषय दिए जाएंगे, उनमें से किसी एक विषय पर करना होगा। ओके, कौन से विषय होंगे? ये आपके टॉपिक हो सकते हैं, समसामयिक हो सकते हैं, हमारे व्यवहारिक जीवन से जुड़े हुए कोई विषय हो सकता है। समसामयिक मतलब करंट का टॉपिक हो गया, जैसे कोविड नाइन्टीन हो गया, जैसे पॉल्यूशन प्रदूषण की समस्या हो गई, ओके, या आपकी परीक्षा हो गई, इस प्रकार के विषय हो सकते हैं और इसके पांच अंक निर्धारित रहेंगे। ओके, ये हो गया आपका पहला विषय जिसका अभ्यास हम पहले कर चुके हैं। दूसरा जो रचनात्मक लेखन के खंड में दिया गया विषय है वो आपका पत्र लेखन। पत्र लेखन आपका औपचारिक हो सकता है, अनौपचारिक हो सकता है। दो पत्र लेखन आपको दिए जाएंगे, दो प्रश्न दिए जाएंगे, आपको इनमें से किसी एक विषय के ऊपर पत्र लेखन करना होगा। पत्र लेखन में दोनों विषय औपचारिक हो सकते हैं, दोनों आपके अनौपचारिक हो सकते हैं, एक औपचारिक हो सकता है, एक अनौपचारिक हो सकता है। हमें दोनों को अच्छे से समझ के जाना है। इनका भी अभ्यास हम पहले कर चुके हैं, इसके भी पांच अंक निर्धारित रहेंगे। तीसरा आपका जो विषय है वो है विज्ञापन लेखन। 25 से 50 शब्दों में आपको विज्ञापन लेखन करना है और इसके भी पांच अंक निर्धारित है। इसका अभ्यास हमने पिछली जो हिंदी व्याकरण की वर्कशीट थी उसमें हमने किया था। उसके बाद आज के अगर विषय की बात करें तो ये हमारा संदेश लेखन। ओके, अब संदेश लेखन जैसा शब्द हम देख रहे हैं, भारी भारी सा लग रहा है कि पता नहीं क्या ही होगा। कुछ नहीं है, मैसेज ही तो करना है। ओके, मैसेज करना है, बस थोड़ा सा हमें फॉर्मेट पता होना चाहिए। संदेश लेखन कुछ अलग नहीं है, आप इजीली लिख पाओगे, बिल्कुल आपके लिए मक्खन मलाई की तरह होगा। सिर्फ आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए कि इसको लिखना कैसे है, क्योंकि संदेश लेखन आप बधाई संदेश दे रहे हो, जन्मदिन के ऊपर आप संदेश दे रहे हो, तो आप व्हाट्सएप रोज ही करते हो ना, उसको बस थोड़ा सा अच्छे तरीके से हमें फॉर्मेट के साथ लिखना है। तो ये हमारा संदेश लेखन रहेगा। किस प्रकार के संदेश लेखन आपके आ सकते हैं? शुभकामना संदेश हो सकता है, परीक्षा के लिए हो सकता है, ओके, या किसी नौकरी के लिए हो सकता है, या जो आपके फेस्टिवल पर्व या त्यौहार होते हैं उससे रिलेटेड आपका हो सकता है, या फिर कोई विशेष अवसर हो गया जैसे जन्मदिन हो गया, उस पर आप संदेश लेखन हो सकता है। इस प्रकार के सामान्य से विषय रहेंगे जिनके ऊपर संदेश लेखन आपको करना है।
तीस से चालीस शब्दों में होना चाहिए और इसके भी पाँच अंक निर्धारित रहेंगे। तो इसी विषय की हम आज बात करेंगे। तो हम इसके बारे में अभ्यास करने वाले हैं और यहाँ पर हमें दो विषय दिए गए। उन दोनों में से एक विषय के ऊपर हमें क्या करना है, संदेश लेखन लिखना है, ताकि ये क्लियर हो जाए कि हमें ये विषय, ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमें क्या दिया गया है टास्क। टास्क हमें कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर लगभग 30 से 40 शब्दों में संदेश लिखना है। ओके, विषय कौन से? अपनी छोटी बहन के जन्म दिवस पर उसे एक बधाई संदेश 30 से 40 शब्दों में लिखिए। ओके, या फिर शिक्षक दिवस के अवसर पर अपने हिंदी शिक्षक के लिए एक भावपूर्ण संदेश 30 से 40 शब्दों में लिखिए। दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए कि इसका प्रारूप क्या होता है। प्रारूप मतलब पैटर्न हो गया, फॉर्मेट हो गया। इसका फॉर्मेट क्या होता है? सबसे पहले हम यहाँ पर संदेश लिखते हैं। ओके, ये संदेश। अब यहाँ पे दो चीज़ें, या तो आप यहाँ पे संदेश शब्द ही लिख दीजिए, या फिर यहाँ पे लिख दीजिए बधाई दे रहे हो तो बधाई पत्र लिख दीजिए, या फिर आप किसी विषय पे दे रहे हो जैसे जन्म दिवस पर बधाई पत्र लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, चलेगा आपका। अगर आपने संदेश लिख दिया तो भी चलेगा, कोई कहीं पे गड़बड़ नहीं है। लेकिन बेहतर ये रहेगा कि अगर वो बधाई पत्र है तो आप उसके ऊपर बधाई पत्र ही लिखिए, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है इसके नीचे वहाँ पर आप दिनांक लिखोगे और यहाँ पर जो राइट हैंड साइड है यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, समय लिखेंगे। उसके बाद संबोधन हो जाएगा। संबोधन समझते हो ना, जिसे आप इंग्लिश में करते हो, अंग्रेजी में करते हो, ऐसे हिंदी में होगा। जैसे अगर छोटा है तो प्रिय बहना हो गया, प्रिय भाई हो गया, ओके, आदरणीय पिताजी हो गया, आदरणीय माताजी हो गया, इस प्रकार से वो रहेगा। उसके बाद आपकी विषय वस्तु आ जाएगी, जो भी हमें संदेश देना है, क्योंकि वो 30 से 40 शब्दों में तो हमें लंबा खींचना नहीं है, टू द पॉइंट हम बात करेंगे। और अंत में आपका नाम आ जाएगा, बस इतना सा करना है। अब यहाँ देखिए एक एग्जाम्पल दिए गए, दिवाली पर बधाई संदेश। तो यहाँ पे दीपोत्सव पर बधाई संदेश, ये आपका यहाँ पर शीर्षक हो गया, टाइटल हो गया। उसके बाद ये दिनांक हो गई 6 नवंबर 2020, लिख लोगे। यहाँ पर ये समय हो गया मध्याह्न दो बजकर तीस मिनट, ओके। और उसके बाद ये संबोधन हो गया, प्रिय अभिषेक, जगमग दीपों के इस पर्व में आपके जीवन में खुशियाँ, धन धान्य, सुख शांति, प्रसन्नता का जग प्रकाश जगमगाता रहे। मंगल कामना के साथ आपको सपरिवार दीपावली की हार्दिक बधाई। और ये नाम हो गया राजू, ओके। अगर आप यहाँ पे इसके ऊपर मेंशन करना चाहो तो आप लिख सकते हो कि आपका मित्र राजू, ऐसे लिखा जा सकता है। क्लियर? तो ये आपका फॉर्मेट रहेगा। कुछ नया है? बिल्कुल नहीं, नहीं है। यहाँ पे आपका शीर्षक रहेगा, यहाँ पे दिनांक रहेगी, यहाँ पे समय रहेगा, यहाँ पे आपका संबोधन रहेगा, ये आपकी विषय वस्तु है जिसको लंबा बिल्कुल नहीं खींचना है, छोटा सा मैसेज रहेगा और यहाँ पर आपका नाम रहेगा। तो ये सब कुछ हमें करना है। तो चलिए आज के इस टास्क को, जो हमें उपरोक्त टास्क दिए गए उनमें से एक टास्क को हम कंप्लीट करते हैं।
तो यहाँ पर हमें दो विषय दिए गए, दोनों विषय हमने देख लिए कि या तो हम छोटी बहन के जन्मदिवस पर उसे एक बधाई संदेश दें, ओके, या फिर शिक्षक दिवस पर अपने हिंदी के शिक्षक के लिए हम एक संदेश लेखन करें। तो हमने पहले विषय को चुना है, उसी का हम अभ्यास करेंगे। तो यहाँ देखिए कैसे क्या रहेगा। सबसे पहले बधाई संदेश हो जाएगा यहाँ पर, ओके, ये हमने लिख दिया। ये दिनांक हो गया 5 जनवरी 2022। अगर आप इस दिनांक शब्द को ना लिखें तो भी चलेगा, 5 जनवरी 2022 सीधा हो जाएगा। यह आपका समय हो जाएगा सुबह छः बजे, क्लियर। और ये यहाँ पर हो जाएगा प्रिय बहन, ये संबोधन हो गया। तो ये आपका फॉर्मेट ऊपर से रहेगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ के मेन पार्ट की, बॉडी की अगर बात करें, तो यहाँ पे हमने कुछ अलग से पंक्तियाँ लिख दी है संदेश की तरह कि ओ मेरी प्यारी छोटी बहना, तुम हो मेरा सबसे बड़ा गहना, तुम्हारा क्या कहना, दुआ है मेरी हरदम यूँ ही मुस्कुराते रहना। ओके, ये लिख सकते हो आप, क्रिएटिव राइटिंग स्किल है ना, थोड़ा क्रिएटिव दिखाने के लिए लिखा जा सकता है। तुम्हारे जन्म दिवस पर, तुम्हारे जन्म दिवस के अवसर पर मेरी ओर से तुम्हें बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आशा करता हूँ तुम इसी प्रकार से अपने जीवन में हर उपलब्धि प्राप्त करो। तुम्हारा भाई अमान। बस हो गया, इतना ही लिखना है और कुछ नहीं करना। तो ये हमारा आज का टास्क था। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि संदेश लेखन कैसे किया जाता है, उसका फॉर्मेट क्या रहता है। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट हेल्पफुल लगी, अच्छी लगी, समझ में आया, तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.